नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। आज हम भारतीय संविधान के कुछ महत्वपूर्ण बातें बताएँगे जो कि आपको याद हमेशा रखना है, यानी आपको इसके बारे में समझना है तो आपको हमेशा याद रहेगा। तो भारतीय संविधान क्या है, संविधान क्या है, तो देखिए संविधान क्या है आपको कोई पूछ भी सकता है और आप बहुत सारे एग्जाम में बैठेंगे तो वहाँ इससे कुछ रिलेटिव प्रश्न पूछे जाएँगे संविधान से। तो सबसे पहली बात कि संविधान क्या है हम समझेंगे। तो संविधान सरकार चलाने के नियमों का एक महत्वपूर्ण लिखित दस्तावेज है। दस्तावेज यानी कि पुराना बुक या कॉपी लिखा हुआ जिसमें कि नियम कानून लिखा हुआ है आपका, उसे हम लोग दस्तावेज, हम लोग नहीं पुराने ज़माने में कहा जाता था दस्तावेज, अभी हम लोग डायरी कहते हैं। तो समझ गए आप बात को कि संविधान सरकार चलाने के नियमों का एक महत्वपूर्ण लिखित दस्तावेज है जिसके आधार पर देश का शासन चलता है, जिसके आधार पर देश का शासन चलता है। 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत भारत के संविधान का निर्माण के लिए संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव रखा गया रखा गया। यानी 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत भारत के संविधान के निर्माण के लिए, यानी कि भारत का एक संविधान होना चाहिए, और इस बात को कहाँ रखा गया, कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत रखा गया कि संविधान सभा का गठन प्रस्ताव रखा गया। अब देखिए आगे, संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन ब्रिटिश भारत में स्थिरता विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया गया। रियासतों रियासतों ने अपने प्रतिनिधियों को सीधे संविधान सभा के लिए निर्वाचित किए गए। अब रियासतें क्या होता है, तो दोस्तों उसमें अलग-अलग जो राज्य हुआ करता था उसे रियासतें कहते थे और उस समय रियासतें ही चलते थे। संविधान बनने से पहले, संविधान लागू होने से पहले रियासतें चलते थे। सभी रियासतों को जोड़कर एक भारतवर्ष बनाया और उसी में एक संविधान लागू किया गया। तो रियासतों के अपने अपने प्रतिनिधि को संविधान सभा के लिए निर्वाचित किए गए हैं। अगला है संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन। अब देखिए प्रश्न बनता है कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर 1946 को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुआ।
संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुआ। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सर्व समिति, यानी कि समिति इसको उसको बोलते हैं जहां 10-20 आदमी बैठा हो, सार्व मतलब सभी, तो सर्व समिति से अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। यानी आपको पूछा जाएगा कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए थे या वो अध्यक्ष कौन थे, तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, चुना गया। 11 दिसंबर 1946 को की बैठक में, 11 दिसंबर 1946 की 11 दिसंबर 1946 की बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। अब दोस्तों पूछा जाएगा प्रश्न आपको कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कब अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो 11 दिसंबर 1946 को। और वो अध्याय वो और वो अस्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए थे? सच्चिदानंद सिन्हा। तो आप दोस्तों यहाँ तक समझ गए। अब आगे चलते हैं। आगे दोस्तों यहाँ पे आप समझ देखिएगा कि हाँ, अब समझिएगा, संविधान को तैयार करने में 2 साल 11 महीने और 18 दिन का समय लगा। तो संविधान को तैयार करने में कितना समय लगा? संविधान को तैयार करने में 2 साल 11 महीना और 18 दिन का समय लगा। संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंकित यानी पारित किया गया, यानी कि संविधान बनकर तैयार हो गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंकारित अंकित यानी कि पारित किया गया एवं इससे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया, यानी इसको संविधान बनकर तैयार हो गया और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंकित यानी उसे पारित किया गया, लागू नहीं पारित किया गया, और 26 जनवरी 1950 को 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया, क्योंकि 1930 से ही संपूर्ण भारत में 26 जनवरी का दिन स्वाधीनता दिवस, यानी कि 1930, 1930 से यानी कि 1930 में अपना देश आज़ाद हो चुका था और उस समय से कुछ आगे कुछ जो भी त्रुटि होगा उसे संपूर्ण ढंग से वह यही सोचकर लागू किया 26 जनवरी को, नहीं कि छब्बीस उन्नीस सौ तीस छब्बीस जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाते हैं और उसी दिन सोचा कि 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र दिवस मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि दिवस के रूप में मनाया जाता था, इसीलिए 26 जनवरी 1950 को प्रथम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया गया और उसी दिन संविधान को लागू किया गया। अब देखिए, निर्मित संविधान में जिस समय बनाया गया संविधान उस समय तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग, 8 अनुसूचियां थी। तो शुरुआती संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुसूची अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और अनुसूची कितना था? अनुसूची 8 थे।
अब देखिए, संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव डालने वाला स्रोत भारत शासन अधिनियम 1935 है। ब्रिटेन से हमारे संविधान ने संसदीय प्रणाली, एकल नागरिकता तथा मंत्रिमंडलीय प्रणाली को ग्रहण किया। तो देखिए, संसदीय प्रणाली, एकल नागरिकता, मंत्रिमंडल प्रणाली को ग्रहण किससे किया? ब्रिटेन के संविधान से। किससे? ब्रिटेन के संविधान से कुछ शब्द लिए गए। वह शब्द क्या था? एकल नागरिकता, मंत्रिमंडल प्रणाली, संसदीय प्रणाली, ये सभी ब्रिटेन के संसद से लिए गए थे। और अमेरिका से लिया गया है न्यायपालिका, यानी न्याय न्याय परिलोकन कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से। न्यायपालिका अमेरिका से लिया गया है तथा आयरलैंड से लिया गया है नीति निर्देशक तत्व। आयरलैंड से क्या लिया गया है? नीति निर्देशक तत्व को ग्रहण किया गया है। भारतीय संविधान ने ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची, ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है समवर्ती सूची, ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची और जर्मनी से आपातकाल का प्रबंध ग्रहण किया है। और परिसंघात्मक इकाई कनाडा से लिया गया है। तो दोस्तों आप यहाँ मेन मेन इंपॉर्टेंट यह रहा कि ब्रिटेन के संविधान से क्या क्या लिया गया है, तो संसदीय प्रणाली लिया गया है, एकल नागरिकता लिया गया है, मंत्रिमंडल प्रणाली लिया गया है। ये कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन के संविधान से। और अमेरिका के संविधान से लिया गया है न्यायपालिका पूर्वावलोकन तथा आयरलैंड से लिया गया है नीति नीति निर्देशक तत्व। और भारतीय संविधान ने ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है समवर्ती सूची और जर्मनी से लिया गया है आपातकालीन उपबंध प्रबंध लिया गया है। तो दोस्तों ये सभी मेन मेन इंपॉर्टेंट बात था जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं।